सभी को मेरा नमस्कार। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है कि अभी हाल ही में जापान के टोक्यो शहर में ओलंपिक्स गेमों के साथ साथ Paralympics गेमों का भी शानदार समापन हुआ है। Paralympics गेम्स में हमारे दिव्यांग खिलाड़ी भाग लेते हैं। ओलंपिक्स गेमों की शुरुआत जहां अठारह सौ छियानवे ईस्वी में ग्रीस के एथेंस शहर में हुई थी, वहीं Paralympics गेम की शुरुआत सन 1960 ईस्वी में इटली के रोम शहर में हुई थी। इस वर्ष भारत के कुल चौवन दिव्यांग खिलाड़ियों ने Tokyo Paralympics गेम्स में भाग लिया और इन चौवन खिलाड़ियों में से 19 पदक जीतकर इन्होंने इस बार इतिहास रच दिया। Tokyo Paralympics में इस बार भारत की तरफ से अवनी लेखरा ने शूटिंग इवेंट में गोल्ड मेडल जीता। साथ ही मनीष नरवाल ने शूटिंग इवेंट में ही एक और गोल्ड मेडल भारत के नाम किया। इसके अलावा सुमित आतिल ने भाला फेंक प्रतियोगिता में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया, वो भी वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ। इसके अलावा प्रमोद भगत दिव्यांग बैडमिंटन कैटेगरी में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया। साथ ही कृष्णा सागर ने भारत को दिव्यांग बैडमिंटन कैटेगरी में ही एक और गोल्ड मेडल प्राप्त किया। गोल्ड मेडल के अलावा Tokyo Paralympics खेलों में भारत की तरफ से इन दिव्यांग खिलाड़ियों ने आठ रजत पदक भी अपने नाम किए हैं, जिनमें भाविना पटेल ने टेबल टेनिस में, निषाद कुमार ने हाई जंप में रजत पदक देश के नाम किया है। इसके अलावा योगेश कथुनिया ने डिस्कस थ्रो में भारत को रजत पदक दिलाया है। देवेंद्र झांझड़िया जी ने भाला फेंक में भारत को रजत पदक दिलाया। इसके अलावा मरियप्पन ने हाई जंप में भारत को एक रजत पदक से नवाजा है। सिंह राज जो कि शूटिंग के एथलीट हैं, उन्होंने भारत को शूटिंग में रजत पदक दिलाया है। इसके अलावा परवीन कुमार जो कि हाई जंप हमारे देश के लिए करते हैं, उन्होंने हाई जंप में हमें रजत पदक दिलाया। और साथ ही सुहास जी जो कि नोएडा के आईएएस और डीएम के पद पर कार्यरत हैं, उन्होंने भी पैरा बैडमिंटन में हमारे देश को रजत पदक से सुशोभित किया है। पांच गोल्ड मेडल और आठ सिल्वर मेडल के अलावा भारत के इन दिव्यांग खिलाड़ियों ने हमारे लिए छः ब्रॉन्ज मेडल भी जीते हैं, जिनमें सुंदर सिंह गुज्जर भाला फेंक प्रतियोगिता में हमारे लिए कांस्य पदक जीता। साथ ही सिंह राजू सिंह राज जो हमारे शूटर हैं, उन्होंने सिल्वर मेडल के साथ साथ एक ब्रॉन्ज मेडल भी हमारे देश के नाम किया है। अवनी लेखरा जिन्होंने शूटिंग में गोल्ड मेडल जीता था, उन्होंने साथ ही ब्रॉन्ज मेडल भी एक अन्य कैटेगरी में शूटिंग में हमारे नाम ब्रॉन्ज मेडल किया है। साथ ही हरविंदर सिंह जो एशियन गेम के गोल्ड मेडलिस्ट हैं, उन्होंने भी हमारे देश के लिए ब्रॉन्ज मेडल तीरंदाजी में जीता है। इसके अलावा शरद कुमार, जो कि हाई जंपर हैं, उन्होंने हाई जंप में हमें ब्रॉन्ज मेडल से नवाजा है। साथ ही पैरा बैडमिंटन में मनोज सरकार, जो कि एक बहुत अच्छे बैडमिंटन है, उन्होंने हमारे लिए बैडमिंटन में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इस तरह कुल मिलाकर हमारे इन चौवन एथलीट्स ने हमें 19 मेडल से नवाजा है, जिसमें पाँच गोल्ड, आठ सिल्वर और छः ब्रॉन्ज मेडल हैं। और अंक तालिका में हम इस वर्ष चौबीसवें स्थान पर रहे हैं, जो कि वास्तव में हमारे देश के लिए एक बहुत ही गर्व का विषय है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि Paralympics गेम की शुरुआत सन 1960 ईस्वी में हुई थी। 1960 से लेके 2016 तक हमारे देश के सभी एथलीटों ने मिलाकर अब तक कुल 12 मेडल प्राप्त किए थे, लेकिन अकेले Tokyo Paralympics गेम्स में भारत ने 19 मेडल जीतकर इतिहास रच दिया। ये हमारे लिए बहुत गर्व का विषय है और हमें इन सभी चौवन के चौवन पैरा एथलीट्स पे गर्व है कि इन्होंने हमारे देश का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया। प्यारे बच्चों, इन सभी दिव्यांग खिलाड़ियों की कहानी हमारे लिए एक प्रेरणा स्रोत है और ये सभी खिलाड़ी हमारे लिए एक प्रेरणा है, जिससे हमें ज़िंदगी में हमेशा आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती है। प्यारे बच्चों, इनमें से कुछ खिलाड़ी बचपन से ही दिव्यांग हैं, कुछ खिलाड़ी बाद में एक्सीडेंट की वजह से दिव्यांग हुए हैं, कुछ खिलाड़ी व्हीलचेयर बेस्ड हैं जो कि व्हीलचेयर पे बैठ के खेलते हैं। लेकिन इतना होने के बाद भी इन्होंने कभी हार नहीं मानी। अपने जज्बे, अपनी लगन और मेहनत से आज वे देश के लिए ओलंपिक्स में मेडल जीत रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। साथ ही आप सबको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा कि ओलंपिक्स गेम्स और Paralympics गेम सेम एक ही जगह पे हर चार साल में आयोजित किए जाते हैं। पहले ओलंपिक्स गेम होते हैं, नॉर्मल एथलीट्स का ओलंपिक ख़त्म होने के बाद वे वापस आते हैं, उसके बाद हमारे दिव्यांग खिलाड़ी सेम उसी स्टेडियम, उसी विलेज में जाकर अपना खेल खेलते हैं। इसलिए सरकारों की तरफ से भी, चाहे राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, ओलंपिक्स और नॉर्म Paralympics दोनों के लिए इनाम राशि भी बराबर कर रखी है। अंत में मैं आप सबसे सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि कोई भी स्पोर्ट्स लें, लेकिन एक स्पोर्ट्स आप ज़रूर लें। मुझे विश्वास है कि आप अगर कोई भी खेल खेलोगे तो आप ज़रूर एक अच्छे खिलाड़ी होने के साथ साथ एक अच्छे इंसान भी बनोगे। हमारे टाइम पे एक कहावत होती थी, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे ख़राब। लेकिन वर्तमान में मेरी एक अलग अवधारणा है और मैं आप सबसे यही शेयर करना चाहूँगा, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे लाजवाब। Thank you, thank you so much. जय हिंद।